Hello friends, welcome back to my channel Amita ki kitchen से। फ्रेंड्स, आज मैं भट्टी दी दाल की recipe शेयर कर रही हूँ, जिसको काली साबुत मसूर के साथ बनाया जाता है। इस दाल को वैसे तो मिट्टी के बर्तन में बनाया जाता है, पर मैं प्रेशर कुकर में बनाऊंगी। हाँ, तड़का मैं मिट्टी के बर्तन में ही दूंगी। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा, एंड तक देखिएगा। बहुत ही टेस्टी दाल लगती है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसको राइस के साथ आप या फिर चपाती के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, भट्टी दी दाल को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा कप साबुत मसूर ली थी, काले वाली जो आती है, काली साबुत मसूर। इसको दो घंटे पहले मैंने भिगो लिया था। अब ये आधा कप से एक कप दाल हो गई है। इसको मैंने साफ पानी में अच्छे से धुल लिया है। प्रेशर कुकर में डाल देंगे। आधा कप दाल में आप दो कप पानी डाल दीजिए, अगर कम होगा हम बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं पानी को। इसमें सात से आठ लौंग डाल दीजिए। अब यहाँ पर एक तेज पत्ता डाल दीजिए, तोड़कर या फिर साबुत। अब इसमें दो मीडियम साइज़ या फिर एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज डाल दीजिए और बारीक कटा हुआ ही दो मीडियम साइज़ के या फिर एक बड़ा साइज़ का टमाटर डाल दीजिए। चार से पाँच मिर्च डाल दीजिए इस तरीके से काट कर, और डेढ़ चम्मच के करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल दीजिए। थोड़ा सा हींग डालेंगे हम इसमें, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा धनिया पाउडर, और हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक्कन लगा देंगे और हाई फ्लेम पर दो से तीन सीटी लगाएंगे। तब तक हम एक मसाला तैयार कर लेते हैं। तो एक बाउल में मैंने यहाँ पर दोबारा से हींग लिया है तो वो डाल देंगे, और इसमें हम डालेंगे डेढ़ चम्मच के करीब कसूरी मेथी, और इसमें आप डाल दीजिए कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर अच्छा आएगा। तो आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा मैं कश्मीरी लाल मिर्च ले रही हूँ और आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और साइड में रख देंगे। तो तब तक हमारा जो प्रेशर है कुकर का वो भी निकल गया है। प्रेशर को अच्छे से रिलीज़ कर लीजिए। तो यहाँ पर देखिए दाल का जो कंसिस्टेंसी है वो सही है। अगर आपकी दाल गाढ़ी है तो इसमें आप गर्म पानी डाल सकते हैं इसी टाइम। ठीक है, चलिए अब हम तड़का लगाकर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक मिट्टी का बर्तन लिया है इस तरीके का, जो कि मिट्टी के बर्तन बनाते हैं वहाँ पर आपको ये मिल जाएगा। तो मीडियम फ्लेम पर इसको रख देंगे और थोड़ा सा लाल करेंगे इस बर्तन को। जितना आप लाल करेंगे उतना ही खुशबू अच्छी आएगी। जब आप इसको दाल में डालेंगे बहुत अच्छी खुशबू आती है मिट्टी के बर्तन की। अगर आप चाहें तो, अगर आपके पास हांडी है तो उसमें आप प्रेशर कुकर की जगह उसमें बनाइएगा तो और टेस्टी दाल लगती है। तो दो चम्मच के करीब मैंने यहाँ पर देसी घी डाला है। देसी घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। फ्रेंड्स, इस दाल को जब आप तड़का लगाएंगे तो देसी घी में ही लगाइएगा, बहुत ही टेस्टी दाल बनती है और जल्दी भी बन जाती है। आपने देखा कितनी जल्दी बन गई है, बहुत जल्दी ये दाल बनकर तैयार हो जाती है। तो ये हमारा देसी घी अच्छे से गर्म हो गया है तो अब हम इसमें डालेंगे जीरा आधा चम्मच के करीब। और जीरा अच्छे से चटक जाए तो इसको इस तरीके से जीरे को हिलाते जाइए। और देखिए खुशबू बहुत अच्छी आने लगी है और जीरा हमारा अच्छे से भुन गया है। तो जो हमने मसाला तैयार करा था ना एक बाउल में, तो वो डालेंगे। तो अभी हम गैस ऑफ कर देते हैं और इसको कुकर के पास ले जाते हैं और ये मसाला डाल देते हैं। अब इस बर्त मिट्टी के बर्तन को हम पहले मसाले को अच्छे से मिक्स कर ले और इस मिट्टी के बर्तन को हम कुकर में डाल देंगे और तुरंत ही कुकर को हम ढक देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। तो यहाँ पर देखिए पाँच से दस मिनट के बाद में जो मिट्टी के बर्तन का मतलब कि फ्लेवर है और ये मसालों का, तड़कों का फ्लेवर है, वो दाल के अंदर अच्छे से आ गया है। वो मिट्टी का बर्तन हम निकाल लेंगे। अब आप देख सकते हैं हमारी भट्टी दी दाल बिल्कुल बढ़िया से तैयार है। राइस के साथ आप इसको सर्व कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर राइस के साथ ही सर्व कर रही हूँ और बहुत ही टेस्टी दाल हमारी लग रही है। तो देखिए थोड़ा सा मैंने इस दाल को ठंडा कर लिया है और अभी भी आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं, ऐसा नहीं है कि दाल हमारी गाढ़ी हो गई है। तो मैं इसको राइस के साथ सर्व कर लेती हूँ। आप चाहें तो हरे धनिए से गार्निश कर सकते हैं, पर कोई ज़रूरत नहीं है, बहुत ही टेस्टी दाल लगती है। तो मैं राइस के साथ इसको सर्व कर लेती हूँ, आप रोटी के साथ भी इसको सर्व कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखा कितनी इजी है भट्टी दी दाल बनाना और बिल्कुल अलग, जैसे आप घर में इस दाल को बनाते हैं बिल्कुल डिफरेंट आपको इसमें स्वाद आएगा। एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। फ्रेंड्स अगर आपको आज की मेरी भट्टी दी दाल की recipe पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। मैं फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू recipe के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।